Hello दोस्तों, आज हम यहाँ पर मार्केट के CRASH से रिलेटेड बातें करने वाले हैं। आपने आज देखा ही है कि एक ब्लड बाथ होता हुआ नजर आया और पोर्टफोलियो मोस्टली सभी के लाल होते हुए नजर आए होंगे। जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं निफ्टी स्मॉल कैप, तो निफ्टी स्मॉल कैप में यहाँ पर लगभग लगभग 300 पॉइंट की और मिड कैप में लगभग नौ सौ नाइन फिफ्टी टू पॉइंट्स की गिरावट होती हुई दिखाई दी। दोनों इंडेक्स लगभग 2% गिरते हुए नजर आए। और वहीं निफ्टी की बात करें तो लगभग लगभग दो सौ सैंतालीस पॉइंट, जहां पर 1% के आसपास की गिरावट हुई। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि निफ्टी में कम गिरावट हुई but SMALLCAP MIDCAP में ज़्यादा गिरावट हुई। हम आज इससे रिलेटेड बातें करने वाले हैं कि ये गिरावट क्या, अ, क्यों हुई और इससे रिलेटेड भी बातें करेंगे कि हमें एग्जैक्टली करना क्या है, ठीक है ना। और हम बात करेंगे कि शॉर्ट टर्म में क्या हो सकता है, लॉन्ग टर्म में क्या हो सकता है, वो सभी चीज़ों से रिलेटेड बातें करेंगे, ठीक है। हुआ क्यों है वो भी जानेंगे, आपको क्या करना होगा वो उससे रिलेटेड भी बातें करेंगे। तो लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा, ठीक है ना। आपको उस पूरी की पूरी, अ, जिसे कहते हैं प्रवचन टाइप में आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा कि एग्जैक्टली यहाँ पर आपको क्या करना चाहिए और क्या हो रहा है, वो सारा आइडिया आपको लग जाएगा। तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे, बट उससे पहले हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे channel I am SMALLCAP INVESTOR को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को हिट करिए, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करिए। बाइंग सेलिंग की कोई रिक-, रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें, चीज़ों को जितना हो सके उतना सीखने की कोशिश करें। जितना आप सीखेंगे उतना पैसा बनेगा। और सीखने के लिए हमेशा कहता हूँ वीडियोस को जाके देखिए, आपको आइडिया लग जाएगा कि किस तरीके के स्टॉक्स में आपको हमेशा रहना चाहिए, ठीक है ना। कौन से शेयर यहाँ पर आपको अच्छा पैसा बनाते हुए नजर आएंगे, कहाँ, कौन से शेयर में आपका रिस्क कम और पैसे ज़्यादा बनेंगे। इसके अलावा बारीकियां सीखनी है कि शेयर क्यों भागता है, कि शेयर क्यों गिरता है, किस शेयर में आपको रहना चाहिए, किस शेयर में आपको नहीं रहना चाहिए, वो सब चीज़ भी आपको पता चल सकती है, ठीक है ना। हमारा एक कोर्स है जहां पर हम बेसिक्स टू एडवांस पूरा का पूरा सिखाते हुए नजर आते हैं। आप चाहो तो आप, अ, यहाँ पर इस कोर्स को कर सकते हो। उस कोर्स की कीमत की अगर मैं बात करूँ तो कोर्स की कीमत है पच्चीस हज़ार रुपये। बट एक बार आप उस कोर्स को करके देखेंगे ना तो आपको समझ में आएगा कि कोर्स काफ़ी बेहतरीन है, ठीक है ना। आप कोर्स को, अ, एक बार बारीकी से देख लेंगे, समझ लेंगे तो आपको एक आइडिया लग जाएगा कि एग्जैक्टली, अ, किस तरीके से शेयर भागते हैं, किस तरीके से शेयर गिरते हैं। तो आपको करना क्या है, आपकी इन नंबरों पे double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर सकते हैं। बेसिक्स टू एडवांस हमारा कोर्स कर सकते हैं, यहाँ पर टेक्निकल रिसर्च, फंडामेंटल, क्यों शेयर भागता है, क्यों गिरता है, कौन से शेयर लेना चाहिए, कौन से नहीं लेना चाहिए, आपको पूरा आइडिया लग जाएगा। 3 मंथ्स की hand holding, strategy use in stock market, online note, सब कुछ यहाँ पर आपको मिलते हुए नजर आएंगे। इसके साथ साथ अगर किसी को साथ में काम करना है तो भी आप यहाँ पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो इन नंबरों पर। पोर्टफोलियो जितना बड़ा हो उतना अच्छा। तो आइए आगे बढ़ते हैं।
हम बात कर रहे हैं यहाँ पर आ, मार्केट में गिरावट हुई, ठीक है ना, और गिरावट के केस में अब देखेंगे कुछ चीज़ें और, तो यहाँ पर मैं कुछ डेटा दिखा देता हूँ। तो आज का डेटा ये है, अट्ठाईस फैब है, ठीक है। एफ आईज और एफ पी आईज की अगर हम बात करें तो लगभग लगभग 1800 करोड़ रुपए का इन्होंने बेचा है। इसके अगेंस्ट में आपको यहाँ पर दिख रहा होगा कि आज भी, ठीक है ना, लगभग लगभग 1827 करोड़ रुपए का, ठीक है, लगभग अठारह सौ सत्ताईस करोड़ रुपए का यहाँ पर DIIs ने, जो डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स है, वो यहाँ पर चीजों को खरीदते हुए नजर आए हैं। तो एक साइड जहाँ पर एफ, FIIs बेच रहे हैं, वहां पर वो खरीद रहे हैं। बट याद रखिए इतना ज्यादा नहीं बेचा गया है जितना ज्यादा खरीदा गया है, तो उस चीज को भी थोड़ा सा ध्यान में रखना है, है ना। और मैं हमेशा जब भी वीट मार्केट गिर रही है, मैं आपको हमेशा बता रहा हूँ कि एग्जैक्टली मार्केट में क्या-क्या चीजें चल रही है, ठीक है ना, और क्या यहाँ पर जो पॉइंट है जिसकी वजह से मार्केट ये ड्राइव होती हुई नजर आएगी, वो सब चीज मैं बार-बार आपको रिपीट कर रहा हूँ और आज अगेन रिपीट करूंगा। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं यहाँ पर स्मॉल कैप और मिड कैप, ठीक है, दोनों की गिरावट, इधर ज्यादा गिरावट हुई, इधर कम गिरावट हुई, इसके पीछे का रीजन क्या है। तो यहाँ पर आ जाते हैं हम न्यूज पे। तो आप न्यूज पे आओगे तो आपको यहाँ पर पता चलेगा कि SEBI ask small cap and mid cap funds, जो ए एम सी कंपनी है, जो म्यूचुअल फंड्स है, ठीक है ना, जो आपके आप जहाँ पर एस आई पी इस मोड पे पैसा डालते हो, उन सभी से यहाँ पर पूछा गया है, ठीक है ना, कि अपनी जो इन्फॉर्मेशन है, ठीक है ना, डिस्क्लोज करो, अपनी रिस्क के बारे में बताइए कि आप यहाँ पर किस तरीके से for the safeguard of retail investor आप क्या कर सकते हो, ठीक है ना। आ, क्यों? क्योंकि आप देखोगे तो स्मॉल कैप जो इंडेक्स है नीचे से लगभग एक साल के अंदर अंदर इकहत्तर परसेंट और मिड कैप इंडेक्स 64% और वहीं निफ्टी की बात करें तो केवल 28% ही बढ़ता हुआ नजर आया है। और SMALLCAP MIDCAP में आपको पता ही है कि रिस्क ज्यादा होती है, है ना। जब पैसे हम बात करते हैं स्मॉल कैप में ज्यादा रिस्क होती है और लार्ज कैप में उसके कंपैरिजन में रिस्क थोड़ी सी क्या होती है, कम होती हुई नजर आती है। तो वो सब चीज के अगेंस्ट में यहाँ पर सेबी ने पूछा है म्यूचुअल फंड से कि आपके पास क्या है, ठीक है ना, जो आपका इनफ्लोज आ रहे हैं, यहाँ पर आप देख ही रहे हैं कि किस तरीके से इस पर्टिकुलर टाइम में भी लगभग पच्चीस हजार करोड़ रुपए यहाँ पर डाले गए। क्या रिटेल इन्वेस्टर ने डाले हैं? बिल्कुल डाले हैं, बट पर किसके थ्रू डाले हैं? ऑब्वियस सी बात है म्यूचुअल फंड और उसके ए एम सीज कंपनीज के थ्रू ही ये पैसा डलता हुआ नजर आया होगा, ठीक है। तो एग्जैक्टली ये पूछा गया। दूसरा बात यहाँ पर ये यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर भी न्यूज़ है कि why market got spooked by SEBI adviser to mutual funds to limit small cap and mid cap fund inflows. तो कुछ लिमिट लिमिट लगाने की बातें चल रही है कि खाना कि इतना पैसा कैसे आ रहा है, किस तरीके से, तो वही सब। तो ये सब कुछ किया जा रहा है इन्वेस्टर्स के प्रोटेक्शन के लिए किया जा रहा है, ताकि इन्वेस्टर्स को यहाँ पर नुकसान ना हो, ठीक है। मार्केट किस तरीके से चलती है, अभी बहुत सारे लोग नए आए हैं तो उन्हें पता नहीं है, बट स्टिल मार्केट में गिरावट होती है तो उसी तरीके से चालीस चालीस पचास पचास परसेंट और बेकार शेयर तो अस्सी अस्सी नब्बे नब्बे परसेंट गिर जाते हैं। तो उस सभी चीज़ों को ध्यान में रख के यहाँ पर सेबी म्यूचुअल फंड और ए एम सीज कंपनी के साथ बातें कर रही है और उसी के रिलेटेड इंफॉर्मेशन ले रही है और उसी को देखते हुए यहाँ पर आप देखेंगे कि SMALLCAPMIDCAP में ज़्यादा और निफ्टी में थोड़ी कम होती हुई गिरावट नजर आई है। बट स्टिल मैं भी एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगा, अगर देखिए भारत की दशा और दिशा दोनों बदलती हुई नजर आ रही है, भारत एक न्यू एरा में चल रहा है, ठीक है ना, और जब न्यू एरा में भारत जा रहा है, ठीक है ना, जब बातें हो रही है चार ट्रिलियन डॉलर की और जहां बातें हो रही है कि एट ट्रिलियन डॉलर होगा, ट्वेंटी ट्रिलियन डॉलर होगा आने वाले सालों में, ठीक है ना, तो इस तरीके का मार्केट भी तो उस चीज को ड्राइव करेगी ना। और सेबी जो सेफ गार्ड के लिए जो इन्वेस्टर के प्रोटेक्शन की बातें कर रही है, ठीक है ना, आज कितना प्रोटेक्शन हुआ होगा, आप खुद सोचो कि हर एक के पोर्टफोलियो अगर आज तीन तीन चार चार पाँच पाँच परसेंट गिरे होंगे, ठीक है ना, क्योंकि इतनी गिरावट स्मॉल कैप में हुई है तो पोर्टफोलियो भी उसी तरीके से गिरे हैं, शेयर तीन परसेंट पाँच परसेंट छः परसेंट दस परसेंट तक गिरते हुए नजर आए हैं। तो कितना प्रोटेक्शन उनकी एक न्यूज़ की वजह से हुआ है, तो वो सब चीज़ भी सेबी को शायद देखना चाहिए। बट स्टिल ठीक है, वो मार्केट को रेगुलेट करती है, जो भी करती है इन्वेस्टर्स के वेलफेयर के लिए करती है, तो वो अच्छी बात है। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं, ठीक है, तो अब से पहले लेवल से रिलेटेड बातें कर लेते हैं और फिर आगे बात करेंगे। तो लेवल्स की बात करें तो सबसे पहले यहाँ पर कुछ ब्रेकडाउन होते हुए नजर आए हैं, ठीक है ना, समझ में आ गया था, अब ये रुक रुक नहीं रहा। अगर हम बात करें स्मॉल कैप की तो 15,690 का लेवल है, यहाँ पर रुक जाता है, ठीक है, अगर नहीं रुकता तो सीधे यहाँ पर पंद्रह हजार दो सौ और चौदह हजार नौ सौ के आसपास क्या यहाँ पर सपोर्ट नजर आता है, ठीक है ना, तो यहाँ पर इतनी गिरावट हो सकती है और फिर इसके बाद बाउंस बैक आएगा। बात करें मिड कैप की, मिड कैप यहाँ पर आ, आ, यहाँ पर टिक गया, यहाँ से बाउंस बैक हो गया तो अच्छी बात है, अदरवाइज मुझे यहाँ पर लग नहीं रहा है कि बाउंस बैक होगा। यहाँ पर मिड कैप सैंतालीस हजार के आसपास और यहाँ पर नहीं रुका तो दूसरा छियालीस हजार दिए, सैंतालीस हजार और छियालीस हजार, ठीक है ना, दो हजार पॉइंट की शायद इसमें और गिरावट हो सकती है। और ये जब गिरावट होगी तो ऑब्वियसली बात है पोर्टफोलियो भी डाउन आएंगे, ठीक है ना। बट आपको क्या करना है क्या नहीं करना है उससे रिलेटेड बातें करेंगे। <coughs> तो हम यहाँ पर थोड़ा सा, क्योंकि जब बातें होती है निफ्टी की तो देखिए अगर अभी ये सपोर्ट पे है, अगर इसने ये सपोर्ट तोड़ दिया, ठीक है ना, तो यहाँ पर मुझे नजर आता है कि इक्कीस हजार पाँच सौ, ठीक है ना, या फिर इक्कीस हजार तक का लेवल यहाँ पर टच कर सकता है निफ्टी, ठीक है, जो कि 900 पॉइंट के आसपास की गिरावट यहाँ पर नजर आती है। तो वो सब चीज का बैलेंस बना के आप यहाँ पर देख सकते हैं। बट अभी स्टिल यहाँ पर पॉजिटिविटी नजर आती है, प्लस में नेगेटिविटी इस बेसिस पे हो सकती है। यहाँ पर अगर हम देखें डो जोन्स की, तो डो जोन्स भी गिरने को तैयार नहीं है, ठीक है ना, मार्केट में थोड़ी बहुत गिरावट आ रही है, ठीक है, बट यहाँ पर कुछ शेयर है जैसे एनवीडिया और दूसरे शेयर वो यहाँ पर लगातार भागते हुए नजर आ रहे हैं, जिसकी वजह से है ना अमेरिकन मार्केट भी अच्छे खासा भागते हुए नजर आ रही है। और मैं हमेशा कह रहा हूँ कि रेट कट है ना, जो फेड जो रेट कट करने वाली है, अभी नहीं तो थोड़े टाइम बाद करेगी, ठीक है ना। जैसे भारत में इलेक्शन है वैसे यूएस में भी इलेक्शन है, और जब यूएस में इलेक्शन है तो ऑब्वियसली बात है गवर्नमेंट इलेक्शन से पहले हमेशा वेलफेयर के लिए ही काम करती है ताकि लोग उनको वोट दे सके। तो जो रेट कट की प्रॉब्लम है वो रेट कट को यहाँ पर घटाया जाएगा और डोनाल्ड ट्रंप अगर आते हैं तो ऑब्वियसली बात है रेट कट फिर होने ही होने, फिर तो कोई रोक ही नहीं रहा, ठीक है ना। तो यहाँ पर निफ्टी मुझे डो जोन्स में गिरावट नहीं नजर आती, अगर यहाँ पर थोड़ी बहुत गिरावट होती है तो हो सकती है, ठीक है ना। और यहाँ से फिर चीजें और भागती हुई नजर आएगी एकदम पॉजिटिविटी में यहाँ पर डो जोन्स, ठीक है ना, जो कि अमेरिकन बाजार का इंडेक्स है, एज वेल एज नैस्डैक की बात करूं तो नैस्डैक दोनों यहाँ पर पॉजिटिविटी शो कर रहे हैं। जब ये पॉजिटिविटी शो कर रहे हैं तो मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर हमारे मार्केट में भी ज़्यादा गिरावट आएगी। मुझे लगता है कल पंद्रह हज़ार छः सौ चालीस, पैंतालीस सौ पचास का लेवल टच करके ना, या साठ का लेवल टच करके <coughs> मार्केट यहाँ से मुड़ जाएगी और मुड़ के दोबारा जाएगी। अब तेजी कब हो सकती है? तेजी तब होगी जब ये इंडेक्स एक नया 52 वीक हाई लगाता हुआ नजर आएगा, ऑल टाइम हाई लगाता हुआ नजर आएगा सोलह हजार आठ छह सौ पिचासी के ऊपर। सेम एज इट इज यहाँ पर हम बात करें मिड कैप की भी, तो उनचास हजार सात सौ बयासी के ऊपर जब ये इंडेक्स जाएगा तब समझिएगा कि एक नया हाई लगाने को तैयार है। तो अभी क्या है, एक छोटा सा कंसोलिडेशन मोड पे यहाँ पर चलता हुआ नजर आ रहा है एक हाई लगाने के बाद। तो ये तो हो गई इंडेक्स रिलेटेड बात। अब आपके पास शेयर होंगे, ठीक है, शेयर में यहाँ पर आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है उससे रिलेटेड मैं बातें करता हूँ, बट उससे पहले आपसे हमेशा की तरह रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को सीखना और सीखने के लिए इन नंबरों को नोट करके आप हमारे इस कोर्स को कर सकते हो, सीख सकते हो, देख सकते हो, साथ में काम करना है तो काम कर सकते हो, क्योंकि हम स्मॉल कैप में फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर में ही काम करते हैं। अब देखिए, मैंने ऑलरेडी कह दिया कि स्मॉल कैप में फंडामेंटली शेयर है ना, तो आपके अगर शेयर देखिए, जब बुल मार्केट आती है ना, जब मार्केट इस तरीके से भागती है तो घोड़े भी भागते हैं और गधे भी भागते हैं, ठीक है। तो आप किस पे यहाँ पर दाव लगाना चाहोगे, आप घोड़े पे दाव लगाओगे या गधे पे लगाओगे, वो क्वेश्चन आपको खुद से पूछना है, ठीक है ना। अब घोड़े का सेंस क्या है, घोड़े का मतलब है कि आप ऐसे शेयरों में दाव लगाओगे जो यहाँ पर फंडामेंटली स्ट्रांग है, जो टेक्निकली स्ट्रांग है, या उन शेयरों पे दाव लगाओगे जो कि बेकार शेयर है। अगर बेकार शेयरों पे आपने दाव लगाया, ठीक है ना, हो सकता है कि आपको ऊपर की तरफ दिखाई दे, बट जब चीजें भाग रही होती है ना, लोग लालच करते हैं और वही शेयर मेरे पर्सनल व्यू से पचास पचास साठ साठ परसेंट यहाँ पर नीचे आ जाते हैं, और जहाँ पर उनको पैसा बनाना चाहिए था वही यहाँ पर प्रॉफिट या तो नो लॉस नो प्रॉफिट पे या छोटे से प्रॉफिट पे या फिर लॉस में यहाँ पर निकलते हुए नजर आते हैं। तो चीज़ों को याद रखिए, प्रॉफिट बुक करना सीखो। कल ही हमने यहाँ पर लगभग लगभग अपने पोर्टफोलियो का तीस परसेंट यहाँ पर निकाल लिया था, ठीक है, और तीस परसेंट में कैश पे बैठे हुए हैं। क्यों? क्योंकि हमें लग भी रहा था, प्लस में हमारे अच्छा खासा प्रॉफिट हो भी रहा था। तो प्रॉफिट बुक करना भी साथ साथ जरूरी है। और अगर आपके शेयर अच्छे हैं, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर है, तो शेयर आज जो मार्केट गिरती है तो सारे शेयर नीचे आते हैं, बट जब मार्केट ऊपर जाएगी तो याद रखिए वही सब सबसे पहले बाउंस बैक करेंगे और बाउंस बैक करेंगे अपने हाई को टच करेंगे, ठीक है ना। और फिर उसके अकॉर्डिंगली आपको यहाँ पर बिहेव करना है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछिएगा, है ना, खुद की स्टडी करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि आपको क्या एग्जैक्टली करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। बाकी जब चीज़ें चलती है, भागती है तो गिरावट होती रहती है, वो मैं हमेशा बता रहा हूँ। देखिए यहाँ पर भी हुई है, यहाँ पर भी हुई है, यहाँ पर भी हुई है, यहाँ पर भी हुई है।
और ऊपर जब भी इंडेक्स जाएगा, ठीक है ना, तब बार बार गिरावट होएगी, ठीक है। अभी इलेक्शन का माहौल है, रेट कट है, ठीक है ना, बहुत सारी चीजें हैं। तो अन-, जब अनसर्टेनिटी यहाँ पर मार्केट में रहती है तो कोई भी बहाना मिलता है गिरा देती है, अदरवाइज कोई कोई गिरावट की कोई वजह नहीं है। आप मोस्टली लोग अच्छे शेयरों में ही होंगे, नहीं होंगे तो फिर ऑब्वियस सी बात है कहीं ना कहीं उन्हें पनिश किया जा सकता है। तो risk reward ratio, risk management, ये सब चीज़ों को हमेशा ध्यान में रखना है। वो चीज़ों को ध्यान में रखोगे तो आपको समझ में आएगा, और वो हम अपने कोर्स में सिखाते हैं रिस्क रिवॉर्ड रेशो क्या है, रिस्क मैनेजमेंट क्या है, और उसके बेसिस पे जब कभी भी काम करोगे तो हमेशा पैसा बनेगा। So thank you so much, God bless.